ये वीडियो उन सभी कैंडिडेट्स के लिए काफी महत्वपूर्ण है जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी या केंद्रीय विश्वविद्यालय से पीएचडी करना चाहते हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटी से पीएचडी करने के अपने फायदे होते हैं, फीस काफी कम होती है, रिसर्च करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर जो होता है वो काफी अच्छा होता है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी की अपनी एक रेपुटेशन होती है। सो इस वीडियो में हम राजीव गांधी यूनिवर्सिटी, जो कि एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी केंद्रीय विश्वविद्यालय है, उसके phd admission दो हज़ार बाईस तेईस सेशन के संबंध में संपूर्ण जानकारी, किस किस सब्जेक्ट में आप यहां पर पीएचडी कर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है, एडमिशन की पूरी प्रक्रिया क्या होती है, एंट्रेंस एग्जाम अगर होता है तो क्या सिलेबस और क्या एग्जाम का पैटर्न रहेगा, कैसे आवेदन करना है और कब आवेदन करना है, साथ ही साथ जो है अगर आप यहां से पीएचडी करते हैं तो फीस आपकी कितनी लगने वाली है। तो ऐसी ही वीडियो जो है आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी, चाहे वो central university PhD admission के संबंध में हो, जैसे जामिया मिलिया इस्लामिया ऑलरेडी वीडियो बनी हुई है, आप पीएचडी कैरियर वीडियो सीरीज में जाके जो प्लेलिस्ट है उसमें जाके देख सकते हैं। आईआईटी से पीएचडी कैसे कर सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से पीएचडी आप कैसे कर सकते हैं, bhu से पीएचडी, इग्नू से पीएचडी, तो ऐसी काफी सारी वीडियो जो है मेरे चैनल पर आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो चलिए सबसे पहले जो है मैं आपको यहाँ पर सब्जेक्ट दिखा देता हूँ, कौन कौन से सब्जेक्ट जो है Rajiv Gandhi Central university में उपलब्ध है। सबसे पहले यहाँ पे एंथ्रोपोलॉजी है, बोटनी है, केमिस्ट्री है, कॉमर्स है, सीएससी है, ईसीई है, इकोनॉमिक्स है, एजुकेशन से आप पीएचडी कर सकते हैं, English, geography, geology, Hindi, history, management, mass communication, mathematics, physical education and sports science, physics, political science, psychology, social work, sociology, tribal studies and zoology. तो टोटल जो है चौबीस सब्जेक्ट यहाँ पे है जिससे आप जो है यहाँ पर पीएचडी जो है आप यहाँ पर कर सकते हैं। अच्छा, पीएचडी जो है यहाँ पर दो प्रकार से आप यहाँ पर कर सकते हैं। एक तो जो पीएचडी का प्रोसेस है एंट्रेंस एग्जाम, प्रवेश परीक्षा के माध्यम से। दूसरा जो है यहाँ पे कुछ कैंडिडेट्स को जो है एंट्रेंस एग्जाम से छूट प्रदान की जाएगी, उसके बारे में भी जो है हम यहाँ पर बात करेंगे। तो यहाँ पे जो है देख लेते हैं सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है। तो ये इंफॉर्मेशन ब्रोचर है राजीव गांधी यूनिवर्सिटी का। यहाँ पे अगर हम बात करें तो पचपन परसेंट अंकों के साथ मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए संबंधित सब्जेक्ट या एलाइड सब्जेक्ट में, और यहाँ पे पांच परसेंट की छूट जो है S C, S T, O B C और दिव्यांगजन जो नॉन क्रीमी लेयर है उनको यहाँ पर दी जाएगी। अच्छा, अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे जिन कैंडिडेट्स के पास केवल मास्टर डिग्री है उनको यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम से छूट प्रदान की गई है, लेकिन जिन कैंडिडेट्स के पास वैलिड ugc या C S I R J R F है, जिनका jrf क्वालिफाई है, उनको यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम से छूट प्रदान की जाएगी। साथ ही साथ वे कैंडिडेट जो एमफिल डिग्री कर रहे हैं राजीव गांधी यूनिवर्सिटी से, उनको भी जो है यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम से छूट प्रदान की जाएगी। तो किन किन को एंट्रेंस एग्जाम से छूट प्रदान की जाएगी? जो jrf क्वालिफाई है ugc या C S I R J R F और या पीएच एमफिल डिग्री जिन्होंने राजीव गांधी यूनिवर्सिटी से की है, तो उनको जो है यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम से छूट प्रदान की जाएगी। पचपन परसेंट अंकों के साथ मास्टर डिग्री, पचास percent S C S T O B C non creamy layer और को यहाँ पे छूट प्रदान की गई है। अच्छा, यहाँ पे अगर हम बात करें जो रिजर्वेशन है वो एज पर सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार यहाँ पर प्रदान किया जाता है। ठीक है, तो अगर आपकी जो कास्ट है वो सेंट्रल लेवल पे किस कैटेगरी में आती है तो यहाँ पे जो है उसके अनुसार जो है आपको यहाँ पर रिजर्वेशन दिया जाएगा। यहाँ पे जो यहाँ पे पीएचडी के लिए जो और जो एक नया ड्राफ्ट आया था उसी के अनुसार सीटों का जो है यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। चालीस जो चालीस और साठ का जो रेशियो था, यानी कि R G U PET Rajiv Gandhi university P H D entrance test जो है उसके माध्यम से जो है चालीस परसेंट सीटें भरी जाएगी और जो बची हुई साठ परसेंट सीटें हैं उनको यहाँ पर जो एंट्रेंस एग्जाम से छूट प्रदान की गई है उन कैंडिडेट्स को जो है यहाँ पर साठ परसेंट सीट उनके लिए यहाँ पर रिजर्व की गई है। अच्छा, यहाँ पे कैसे आवेदन करना है तो आवेदन जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन मोड ओनली, केवल ऑनलाइन मोड के माध्यम से आपको यहाँ पर जो है आवेदन करना है। साथ ही साथ जो है यहाँ पर आपको जो है जो पोर्टल है उस पर आपको रजिस्ट्रेशन जरूर करना है। जो ऑनलाइन जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो डेफिनेटली आपको अपने आप को रजिस्टर्ड करते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे अगर हम बात करें दो हज़ार बाईस तेईस सेशन के लिए जो है इकतीस मई थर्टी फर्स्ट मई तक जो है आपको यहाँ पर जो है आवेदन जो है थर्टी फर्स्ट मई तक करना होता है। ठीक है, तो ऑनलाइन आवेदन जो है आपको यहाँ पर इकतीस मई दो हज़ार बाईस तक जो है आपको यहाँ पर करना है अगर दो हज़ार बाईस तेईस सेशन की बात करें। ठीक है, नाउ हम जो है यहाँ पर फीस देख लेते हैं। पीएचडी के लिए अगर फीस की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं टोटल अमाउंट जो है ग्यारह हज़ार दो सौ पैंतालीस है। Anthropology, botany, chemistry, C S C, E C, geography, zoology, mass communication, mathematics, physics and zoology के लिए। बाकी जो सब्जेक्ट है उनके लिए जो है नौ हज़ार छः सौ पैंतालीस जो है यहाँ पर फीस है। बाईस सौ रुपये जो है only is refundable on completion of course है और यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये रिफंडेबल रहेंगे। ठीक है, तो फीस कोई ज़्यादा जो है यहाँ पर नहीं है क्योंकि एक सेंट्रल यूनि सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। तो आप जो है यहाँ पर जो है आप फीस यहाँ पर देख सकते हैं। अभी हम official website पे है Rajiv Gandhi University, इसकी जो लोकेशन है अरुणाचल प्रदेश में जो है ये यूनिवर्सिटी लोकेटेड है। तो अरुणाचल प्रदेश की जो है ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। ठीक है, नाउ यहाँ पे जो है आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन और यहाँ पे सिलेबस जो है यहाँ पर जो एंट्रेंस एग्जाम है उसके लिए भी जो है यहाँ पर सिलेबस आपको मिल जाएगा। सैंपल क्वेश्चन पेपर भी जो है यहाँ पर आपके लिए उपलब्ध है और ओ एम आर इंस्ट्रक्शंस भी जो है यहाँ पर उपलब्ध है। कैसे आवेदन करना है तो यहाँ पे जो है दिया हुआ है, काफ़ी अच्छी डिटेल्स में जो है इन्होंने यहाँ पे दिया गया है कि किस प्रकार से जो है आपको यहाँ पर आवेदन जो है करना है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात जैसे अगर आपको सिलेबस डाउनलोड करना है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको डिपार्टमेंट देना है। जैसे कि अगर मैं इंग्लिश की बात करूँ तो यहाँ पे आपको पीएचडी इन इंग्लिश, तो यहाँ पे जो है आपके सामने जो है आपका जो सिलेबस है वो यहाँ पे जो है ओपन हो जाएगा। इसी प्रकार से जो है आप यहाँ पे जो अन्य जो जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है या सैम्पल क्वेश्चन पेपर है, आप यहाँ पे जो है डिपार्टमेंट और कोर्स यहाँ पे डाल सकते हैं। आपके सामने जो है ये क्वेश्चन पेपर जो है यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो ऑफिशियल जो वेबसाइट है उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है यहाँ पर दे दूंगा। आप जो है यहाँ पर जाके जो है जानकारी जो है यहाँ पे ले सकते हैं। साथ ही साथ जो है ये इसका एड्रेस रहने वाला है, Rajiv Gandhi university, central university, Rono Hills, Doimukh, seven nine triple one two, Arunachal Pradesh. तो यहाँ पे जो है कोई भी आपको हार्ड कॉपी कॉपी भेजने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। सो चलिए, I hope इसका जो पैटर्न है वही रहने वाला है, जैसे रिसर्च मेथोडोलॉजी फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट जो सिलेबस है वो आपका जो सब्जेक्ट संबंधित होता है वही आपका जो है यहाँ पर रहने वाला है। तो I hope ये जो है वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए, thank you.